नमस्कार कैसे हैं आप सभी आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ करवा चौत अस्पेसल मखनी पलाओ और वो भी बिना लासुन और प्याज के तो इस करवा चौत आप ये रेसिपी जरूर ट्राई करिएगा आपको ये रेसिपी अच्छी लगेगी तो चलिए बनाते हैं आ अगर वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज इसे लाइक और मेरे चनल को सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल भी मत भूलिएगा तो चलिए बनाते हैं तो ये बहुत ही असान सी रेसिपी है तो चलिए रेसिपी को बना लेते हैं तो सबसे पहले हमें यहाँ पर एक बर्तर लेंगे और इसमें एड करेंगे टमाटर टमाटर को पीछे से थोड़ा सा कट कर लेंगे ताकि ये जल्दी कुक हो जाए और हमें छिलका उतारने में भी आसानी हो और मैंने यहाँ पर तीन टमाटर अल्रेड लिया है फिर हम इसमें एड करेंगे हरी मिर्च और अदरक काजू और यह सारे इंगेडियन्स का नाम मैंने वीडियो के लास्ट में नोट कर दिया है आप वहाँ से चेक कर लिजिएगा तो मेरी वीडियो को इन तक जरूर देखिएगा तो फिर हम इसे कुक करने के लिए इसमें एड करेंगे दो कप पानी और इसे ढख कर हम कुक होने देंगे तो चलिए इसे हम ढख कर कुक होने देते हैं ये अब अच्छी तरह से कुक हो गिया क्यूंकि टमाटर में थोड़ा क्रेक आ गया है अगर आपको नहीं दीख रहा तो मैं आपको थोड़ा सा जूम करकर दिखाती हूँ तो चलिए इसे हम जूम करके दिखा देते हैं कि इसमें क्रैक आया है कि नहीं तो देखिए इसमें क्रैक आ चुका है अब मैं गैस को आफ कर दूँगी और इसे ठंडा होने के लिए रख देंगे और जब ये ठंडा हो जागा तब हम इसे ग्राइंड कर लेंगे इसे ठंडा होना देना बहुत जरूरी है नए तो जब आप इसे गर्म ग्राइंड करिएगा तो ये सारा बाहरा जाएगा और अगर आप जल्दी कुक करना चाते हैं तो आप मिकसर जार पर थोड़ा सा कपड़ा रख दीजिएगा और इसे दवा कर ग्राइंड किजिएगा तो जब तक ये ग्राइंड होता है तब तक हम चावल को भी कुक कर लेते हैं तो मैंने यहाँ पर आल्रेड़ी पानी को गर्म कर लिया है और फिर हम इसमें एड करेंगे चावल देखिए चावल कितनी अच्छी तरह से उबाल चुका है शिरिफ मैंने इसमें एक छोटी इलाजी ही आइड किया और फिर हम इसमें सोकिया हुआ बासमाती राइस कुक करेंगे और चावल को हम 80% तक कुक करेंगे जब तक चावल कुक होता है हम आगी का प्रोसेस कर लेते हैं तो हम यहाँ पर एक कड़ाई लेंगे और कड़ाई को गर्म होने के लिए रख देते हैं और फीर हम एक प्लीट लेंगे और प्लिट में एड करेंगे पनीर- पनीर को इसमें कट करकर कर लेंगे अब पनीर में थोड़ा सा कलर लाने के लिए हम इसमें रेट चिली पौडर एड़ करेंगा और इसे मिक्स करेंगे और फिर हम इसे फ्राई कर लेंगे सॉलो तो इसे फ्राई करने के लिए हमने पैन रखाता जो गर्म हो चुका फिर हम इसमे एड़ करेंगे घी अगर आप के पास घी नहीं है तो आपर रिफन तेल का भी स्टमाल कर सकते है पर मकनी पलॉक के लिए खी सबसे वेस्ट होता है फिर हम इसमें पररीन को सॉलो फ्लाइक कर लेंगे जब यह हलका लाइट ब्राउन हो जाए तब हम इसे निकाल लेंगे फिर हम इसे पैन में एड़ करेंगे थोरा सा और घी और उसे गर्म होने देंगे जब घी गर्म हो जाए तो गैस आफ करकर हम इसमें रेट चिली पॉडर एड़ कर देंगे गैस आफ करना बहुत ही जरूरी है क्योंकि हमारा मसाला नहीं तो जल जाएगा फिर हम इसमें एड करेंगे ग्रेवी जो कि हमने अल्रेडी टामाटर का पेश्ट तयार किया था और इसे भी हम 10-5 मिनिट के लिए कुख करेंगे और जब तक इसमें उबाल ना आजाए तब तक अब इसमें उबाल आ गिया है हम आपको जूम करकर दिखाते हैं देखिए इसमें उबाल आ चुका है तो फिर हम इसमें एड करेंगे टेस्ट के हिसाब से सॉल्ट और इसमें एड़ करेंगे मलाई जो कि घर का मलाई है और फिर हम इसे कुप करेंगे एक दो मिनिट के लिए फिर हम एड़ करेंगे फ्राइ किये हुए पनीर को और इसे भी कुछ मिनिटों के लिए कुप करेंगे पनीर मसाले को एक जोब कर सके तो इसके लिए हम इसे ढख कर एक दो मिनिट के लिए कुप करेंगे एक दो मिनिट बाद हम इसका कवर हटाएंगे और इसमें हम चावल को फैला लेंगे फिर हम उपर से एड कर देंगे फ्राइ किये हुए काजू, किश्मिश और मखनी मसाला ये मखनी मसाला घर का बना हुआ है अगर आप इसकी रेसिपी देखना चाहते हैं तो हमें कमेंट करकर जरूर बताईएगा फिर हम सेंटर में थोड़ा सा होल कर देंगे और इसमें एड कर देंगे घी और फिर इसे कवर करकर पंदरा मिनिट के लिए दम लगाएंगे पंदरा मिनिट वाद जब हम इसका लीड हटाएंगे तो इसकी खुस्पु सारे घर में फैल जाएगी सच में इसकी खुस्पु बहुत ही मज़ेदार है और मैं आपको इसको दिखाती हूँ तो ये रेडी है खाने के लिए है ना बहुत ही असान सी रेसिपी क्योंकि घर का जाएगा विद्खुस्पु में जो भी पकता है वो दिखता है तो चलिए हम इसे सर्व कर लेते हैं तो सर्व करने के लिए हम एक बॉल लेंगे और इसमें इसे ट्रांसफर करेंगे और इसे कार्नेसिंग करेंगे रेड टमाटर के साथ इसके साथ किसी और चीज की जरुवत ही नहीं पड़ेगी आपको यकीन नहीं होता तो आप इससे एक वर जरूर ड्राइ करिएगा और हमें कमेंट करकर बताईएगा कि ये कैसा बना है और ये रेसिपी ऐसी बानी है जिसमें हमें कुछ भी महनत नहीं लगा तो आप इसे करवाचोत में जरूर ड्राइ करिएगा तो चलिए हमें तो वेट नहीं होड़ा चलिए हम इसे ड्राइ करकर देखते हैं कि ये कैसा बना है देखिए चावल कितना खिला खिला है है ना तो चलिए हम इसे चेक करते हैं सच में सच में सच में ये बहुत डिलीजियस है यकीन नहीं होता तो आप इसे जरूर ट्राइ करिएगा और ट्राइ करने के लिए आपको इंगिडियन्स की जरुवत होगी जो कि सारे इंगिडियन्स का नाम मैंने लिख दिया है आप देख लीजिए तो चलिए इसके इंगिडियन्स को देख लेते हैं आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो अगर अच्छी लगी है तो प्लीज इसे एक लाइक और अपने फ्रेंट फैमिली में शेयर जरूर करे और मेरे चैनल को सस्क्राइब करना तो बिलकुल भी मत भूलिए प्लीज मेरे चैनल को सस्क्राइब कीजिए और मुझे सपोर्ट कीजिए तो फिर मिलते हैं इसी तरह की नई रेसिपी के साथ कम बजट में अपने इसी चैनल घर का जाएकावित खुश्वू में जब तक खुश रहिए, खुशियां बाठते रहिए और आज पास सफाई बनाई रखिए थैंक यू थैंक यू फर वाचिंग टेक कियर और नमस्कार